हेलो बच्चों, welcome in NCERT science. आज हम Class 12 का टॉपिक ह्यूमन रिप्रोडक्शन से ले रहे हैं, जो है Fertilization and Implantation. इसके पहले भी हमने कुछ टॉपिक्स को कवर किए हैं। सो अगर आपको यह सीरीज़ अच्छी लग रही है सो आप लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। सो मूव करते हैं हम आज के टॉपिक पे। हमारा आज का टॉपिक है Fertilization. Fertilization क्या एक प्रोसेस होती है जिसके थ्रू जो है तो, अ, फ्यूज़न होता है मेल और फीमेल गैमेट का, ठीक है। या जो है तो, अ, जो फैलोपियन ट्यूब होती है वहाँ पे जो एम्पुला रीजन होता है, सो वहाँ पे जो है Fertilization की प्रोसेस कंप्लीट होती है। Fertilization के फॉर्म होने के बाद क्या बनेगा, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। तो जैसे आप जानते हैं कि जो ओवम था उसमें बहुत सारी लेयर्स थी, जैसे जोना पेलुसिडा हो गया, अ, कोरोना रेडिएटा, ये सब डिफरेंट टाइप की। सो स्पर्म जैसे एंट्री करता है सो इन लेयर को वो पेनिट्रेट करता हुआ और अंदर के लिए वो उसको एंट्री मिलती है। तो अगर, अ, एक स्पर्म ने एंट्री कर ली तो, अ, उसके बाद कुछ वहाँ पे चेंजेस होंगे और बाकी यहाँ पे जो रिसेप्टर्स रहते हैं सो वो कैसे होंगे, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और बाकी स्पर्म को वो रिकॉग्नाइज नहीं करते। सो क्या होगा कि, अ, बाकी स्पर्म फिर उसको ओवम को पेनिट्रेट नहीं कर पाएँगे, ठीक है। जो स्पर्म, अ, फर्स्ट एंट्री करेगा तो, अ, जो सेल है जैसे कोरोना रेडिएटा, जोना पेलुसिडा, इनको एंट्री, क्या पेनिट्रेट करता हुआ वो, वो अंदर चला जाता है। फिर फ्यूज़न होगा, अ, जो गैमेट्स का और किसका, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। सो जाइगोट के फॉर्मेशन जैसे हम ह्यूमन बीइंग हैं सो मल्टी सेलुलर हैं और जाइगोट कैसा सिंगल सेल है, तो इसके लिए क्या होगा यहाँ पे माइटोसिस की प्रोसेस होगी। सो माइटोसिस की प्रोसेस जो होती है यहाँ पे वो थोड़ा स्पेशल टाइप की होती है। क्यों? क्योंकि माइटोसिस के प्रोसेस में क्या, अ, सेल, अ, डिवीज़न होता है जब, तो वहाँ पे उसके नंबर और साइज सब इंक्रीज़ होते हैं। बट यहाँ पे क्या होगा, ये सेल है सो क्या होगा कि, अ, सेल का नंबर इंक्रीज़ होगा। जैसे, अ, सिंगल सेल है वहाँ से क्या हो जाएगा, डबल सेल बन जाएगी, फिर जो है तो फोर सेल बन जाएगी, बट साइज़ उसका नहीं इंक्रीज़ होता है। इस तरह के जो मियोसिस होती है, सॉरी माइटोसिस होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, क्लीवेज बोलते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे क्लीवेज होगा तो यहाँ पे क्या होगा, जो जाइगोट होगा, ठीक है, सिंगल सेल है, उसके बाद उसमें क्या होगा, दो सेल स्ट्रक्चर बनेगा, फिर फोर सेल स्ट्रक्चर बनेगा, फोर से एट सेल स्ट्रक्चर बनेगा। तो जो एट सेल स्ट्रक्चर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मोरुला बोलते हैं। फिर एट से जो है तो सिक्सटीन, थर्टी टू ऐसे करके बनेगा। ये जो सेल बनती है इनको हम क्या बोलते हैं, ब्लास्टोमियर्स बोलते हैं, ठीक है। सो मोरुला के बाद जो एट सेल स्ट्रक्चर है उसके बाद, अ, क्या बनेगा, ब्लास्टोसिस्ट बनता है। इसमें क्या होता है, जो सेल होती है इनका अरेंजमेंट हो जाता है। सो कुछ, अ, साइड साइड में अरेंजमेंट होंगी, उनको हम ट्रोपोब्लास्ट बोलेंगे, और कुछ अंदर साइड में एक कैविटी बनेगी, ब्लास्टोसिल कैविटी। और यहाँ पे जो सेल आपको दिख रहा है थोड़ा सा, वो क्या है, इनर सेल मास होता है। वो जो इकट्ठे हो जाते हैं सेल, एग्रीगेट हो जाते हैं, उनको हम इनर सेल मास बोलते हैं। फिर क्या होगा, इसके बाद इसका Implantation होगा। Implantation क्या होता है, जब ये जो ब्लास्टोसिस्ट है ये अभी कहाँ पे, जैसे Fertilization कहाँ हुआ, एम्पुला रीजन में हुआ यहाँ पे, ठीक है। बट उसके बाद ये ऑलमोस्ट यहाँ पे जो है तो यूट्रस में आ जाता है थ्री टू फोर डेज तक में, और तभी Implantation की प्रोसेस होती है। सो यहाँ पे क्या होगा, ये ब्लास्टोसिस्ट है, ये जो है तो यूट्रस की जो एंडोमेट्रियम की वॉल है वहाँ पे जो है तो अटैच हो जाएगा ट्रोपोब्लास्ट की हेल्प से, और एंडोमेट्रियम के जो सेल हैं वो जो है तो इसको कैसे कर लेंगी, जैसे यहाँ पे ये है तो उसको ऐसे साइड से उसको कवर कर लेंगी, वो पूरा एम्बेडेड हो जाता है जो यूट्राइन वॉल में। और फिर क्या होगा, यही प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, Implantation बोलते हैं, ठीक है। सो इसके बाद जो है तो Implantation कंप्लीट हो गया, ठीक है। सो नेक्स्ट पार्ट में हम जो है तो एक नए टॉपिक के साथ में मिलेंगे। सो जब तक के लिए आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।